नवगठित वंश लेखक अकादमी के अध्यक्ष एवं राज्य मंत्री राम सिंह राव आज अजमेर के सर्किट हाउस पहुँचे, जहाँ वे मीडिया से मुखातिब भी हुए। इस दौरान राम सिंह ने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने वंश लेखकों के संरक्षण के लिए अकादमी का नवीन नामांकन किया है। राज्य स्तरीय सम्मेलन के सफल आयोजन के बाद अब वंश लेखकों का संभाग स्तरीय सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। इस संबंध में अजमेर संभाग के वंश लेखकों से भेंट कर सम्मेलन की तैयारियों पर चर्चा की जाएगी।
आप लोगों से मुखातिब होने का एक मुख्य कारण यह है कि आपको तो वैसे मालूम है ही, पूरे Rajasthan को आज मालूम चल गया कि मेरी अकादमी जिसका नाम वंशावली संरक्षण एवं संवर्धन अकादमी था, उसको आज से वंश लेखक अकादमी के नाम से जाना जाएगा। इस अकादमी पे आरएसएस की एक संस्था का साया हमेशा मंडराता था, क्योंकि उस संस्था का और इस संस्था का नाम समान मिलता हुआ था। वो वंशावली संरक्षण एवं संवर्धन संस्थान और वंशावली संरक्षण एवं संवर्धन अकादमी, दोनों में सिर्फ संस्थान और अकादमी का ही फर्क था। और इस तरह से लोगों को गुमराह करने के हिसाब से उन लोगों ने जब अपने राज्य में इस एकेडमी का गठन किया तो इसी प्रकार से लोगों को गुमराह करने के लिए किया था। ऐसे में आज हम जननायक अशोक गहलोत साहब को धन्यवाद देना चाहते हैं। आज पूरा वंशलेखक समुदाय अपने आप को मुक्त महसूस कर रहा है कि आज हमें अपनी पहचान मिली है, आज हमारी स्वतंत्र पहचान है, आज हमारी पहचान एक वंशलेखक के रूप में हुई है। आज एकेडमी के ऊपर किसी का साया नहीं है, आज एकेडमी मुक्त रूप से काम करेगी। आप जानते हैं ये वंशावली लेखन की विद्या जो पूरे विश्व में एकमात्र भारत में है, और भारत में भी विशेषकर Rajasthan में, जहां वंशलेखक आम व्यक्ति के घर घर जाकर के इतिहास लिखता है, आम व्यक्ति के घर घर जाकर के उसका वंशावली लेखन का कार्य करता है। तो ऐसी ये परंपरा हमेशा बनी रहे, इसके लिए सरकार चाहती है कि इन्हें संरक्षण प्राप्त हो, और इसी उद्देश्य से एकेडमी का निर्माण किया गया था। तो आज सबसे पहले इसीलिए हमने आप लोगों को आमंत्रित किया कि हमारी संस्था का नाम चेंज हुआ है, और दूसरा अभी हम लोग जो है एक प्रदेश स्तर के ऊपर हमने ओटीएस में किया, ओटीएस के अंदर जो है वो एक बढ़िया सम्मेलन किया था राज्य स्तरीय, लेकिन अब प्रदेश स्तरीय सम्मेलन के बाद हम लोग जल्दी संभाग स्तर के ऊपर भी सम्मेलनों का आयोजन करेंगे, जिसके अंदर वंशलेखकों से हम हम लोग मुखातिब हो पाएंगे, वंश लेखकों की परेशानियों को समझ पाएंगे और वंश लेखकों की जानकारियाँ भी अर्जित कर पाएंगे, क्योंकि अभी संस्था शैशव अवस्था में है। ऐसे में वंश लेखकों की जानकारी हम तक होना ये अनिवार्य है, इसलिए उनका डाटा कलेक्शन का काम भी हम लोग करेंगे। और इसलिए आज मेरा भी यहाँ आना हुआ, यहाँ भी कई वंश लेखकों से जो रहते हैं उनसे हमने मुलाकात की है।